सिंचाई विभाग की लचर कार्यप्रणाली के चलते हाल ही में कोची के निर्माणाधीन प्रकल्प में ठेकेदार द्वारा अनियमितता बरते जाने से खापा क्षेत्र के कन्हान नदी में अचानक पानी का रिसाव बढ़ने से परिसर के 150 झीमा समाज बंधुओं द्वारा नदी पात्र में बुआई की गई खरबूज, ढेमर, ककड़ी, नायलन फल्ली आदि के फसलों का पूरी तरह नुकसान हुआ है।
इस घटना को गंभीरता से लेते हुए भाजपा नेताओं ने समाज को उचित मुआवजे हेतु जिला प्रशासन से गुहार लगाई है। जानकारी के अनुसार 11 मार्च को यहां के कोची बैरेज के निर्माण कार्य में लापरवाही के चलते संग्रहित पानी की दीवार टूट जाने के कारण अचानक पानी का प्रवाह कन्हान नदी के पात्र में आने लगा और क्षेत्र के नंदापुर, कोची, बावनगांव, खापा, वाकोड़ी आदि गांव के नदी तट के ढीमर समाज द्वारा लगाई गई फसल पानी में डूब जाने से नष्ट हो गई। इसी पर समाज की उपजीविका होने से वे काफी दुखी थे। इस संदर्भ में 13 मार्च को भाजपा महाराष्ट्र प्रदेश सदस्य डॉक्टर राजीव पोद्दार के मार्गदर्शन में विधायक टेकचंद सावरकर, प्रदेश सदस्य अशोक धोटे, सुरेंद्र शेंडे, मच्छीमार आघाड़ी के अमोल बावने इनकी उपस्थिति में खापा के भाजपा शहर अध्यक्ष पीयूष बोर्डे के नेतृत्व में जिलाधिकारी डॉक्टर विपिन इटनकर को निवेदन दिया गया। इस अवसर पर सर्वश्री किशोर डाखोले, राहुल निर्मल, हरीश कोहले, दामोदर कोल्हे, सोमेश्वर बावने, अनिल कोहले, प्रहलाद कोहले, मनोहर लाड़, मनोहर कोल्हे, तुलसीराम कोल्हे, रामभव कोल्हे, रमेश मोरे, अक्षय लखपति, लक्ष्मीकांत गागोटे आदि ढीमर समाज व कार्यकर्ता शामिल थे। जिलाधिकारी द्वारा उचित प्रावधान कर जल्द से जल्द इस संबंध में मुआवजा देने की बात कही गई है। INBCN news के लिए खापा से डॉक्टर चंदू ठवरे की रिपोर्ट।